हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। तो देखिए आज हम लोग नगरपालिका नागपुरी पेपर 2 का जो 29 अक्टूबर यानी कि आज जो 2023 को एग्ज़ाम हुआ है solve आज हम लोग पूरा क्वेश्चन को करेंगे। तो यानी कि जितने भी जैसे बुकलेट नंबर जितने भी मिले होंगे आप लोग इससे आप क्वेश्चंस को लड़ा सकते हैं, यानी कि आप मिला सकते हैं और आप पता कर सकते हैं कि किन का कितना नंबर है। तो चलिए हम लोग आज देखेंगे नगरपालिका नागपुरी पेपर में 2 में। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशी की बात है कि जो ad Jharkhand classes के स्टूडेंट्स हैं, जो total free of cost ad Jharkhand classes पे पढ़ा दिया गया, गया है क्लास, यहाँ से 95% लड़े। ठीक है, ad Jharkhand classes के द्वारा जो क्लास कराया गया है सीजीएल और नगर पालिका के लिए, यहाँ से कितने प्रश्न लड़े हैं? 95% यहाँ से प्रश्न लड़े हैं। मैं चीख चिल्ला के बोल रहा था, क्या बोल रहा था, सारी चीज़ अभी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए हम लोग प्रश्न को पहले solve करते हैं। तो देखिए पहला जो आज का जो प्रश्न है 29 अक्टूबर नगर पालिका के लिए जो आज का प्रश्न है, वह प्रश्न क्या है कि नागपुरी लिखे खन कुछ वर्ण कर प्रयोग नहीं होएला। ठीक है, कुछ वर्ण कर प्रयोग नहीं होएला वो कौन है? तो देखिए अ आ ई ये तो भाई लघु और दीर्घ में आ जाता है। ठीक है, ए ओ अंग, ई उ री री, ठीक है, और इसमें से कोई नहीं। तो ये इसमें क्या हो जाएगा भाई, आप इसमें से सही आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताएं। तो ये जो पहला प्रश्न है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये ई यानी बड़ी ई बड़ी उ री और री, इस प्रकार से हम लोग क्या चीज़ में नागपुरी में यूज नहीं करते हैं। तो ये, ये जो क्वेश्चन आंसर किया गया है ये गलत है। तो देखिए यहाँ जो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट दूसरा नंबर प्रश्न है, स्वर वर्ण के का कहल जाइला, यानी कि स्वर्ण वर्ण के के कहल जाइला। ये है स्वर्ण वर्ण के के कहल जाला। जो दे-, देखिए स्वर्ण वर्ण किसे कहते हैं, जो बिना रुकावट के स्वतंत्र रूप से जिसे तोड़ा नहीं जा सकता है, ठीक है, बोला जाए उसे स्वर्ण वर्ण कहा जाता है। तो जो देखिए बिना बाधा उलघटे कहल जाइला, ठीक है, जिना बिना बाधा के वो बोला जाता है उसको क्या कहते हैं, स्वर्ण वर्ण कहा जाते हैं। तो इसका जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा दूसरा का बी हो जाएगा। और ये बुकलेट नंबर कोई भी हो, आप जो है जैसे एक क्वेश्चन देखें तो आप बुकलेट नंबर में कोई भी आपका हो आप मिला सकते हैं। वीडियो का पॉज कीजिए और देखिए कि आपका ये क्वेश्चन नंबर कौन सा है, वहाँ से आप मिला सकते हैं। ठीक है, तीसरा नंबर प्रश्न है, जे शब्द से एक मधे जिनी चाहे आदमी कर बोध होवे उके कौन संज्ञा कहिना। तो देखिए यहाँ बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि जे शब्द एक मधे या एक वस्तु चाहे आदमी के बोध होएला, ठीक है, उसे क्या कहा जाता है, एक वस्तु, ठीक है, तो उसे व्यक्तिवाचक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, बहुत सारा इतना इजी प्रश्न है, मैंने सारा क्लास यहाँ करवाया है। ठीक है, टोटल अगर जो 89 क्लास देख लिया उसका ये एग्जाम निकल गया, कहने का मतलब 95% वो जरूर बनाएगा। ठीक है, अब देखिए नागपुरी में एगो सर्वनाम बगरा भेटाइला उके का कहना, तो ये आदरवाचक सर्वनाम जो है सबसे ज़्यादा मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट, नागपुरी में जो है पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाओ। तो नागपुरी में ये जो प्रश्न है देखिए क्या कहता है। और यहाँ जो देखिए एग्जामिनर यहाँ क्या किया है कि तेज दिमाग जैसे तैसे कॉमा और डैश का यूज कर दिया है, तो उस पर अपना ध्यान न भटकाएंगे, दो दो का आपको जोड़ा लेना है, अदरवाइज आप खोजते रह जाएंगे कि आंसर इसका क्या होगा भाई, ठीक है। तो देखिए ये जो होगा यानी कि यहाँ देखिए <clears throat> सबसे पहले आप देखिए जो जानते हैं ना उसको मिलाएं, तब आप सही उत्तर जान जाएंगे। तो देखिए बकरा का क्या हो जाएगा, पठिया, यानी कि C2 है ना, C2। अब देखिए C2 किस में है, है ना, ध्यान देंगे C2 किस में है। अब देखेंगे C2 किस में है, तो C2 हो गया यहाँ, C1 sorry, बकरा पठिया C1, तो C1 किस में है, देखिए इसमें है, है ना, C1 किस में है, इसमें है पठिया। अब बकरा ये D हो गया, तो D2, D2, D2 इसमें है, यानी कि देखिए पहला वाला जा रहा है मुर्गा मुर्गी, यानी देखिए 3B, तो यानी B3, इस प्रकार से है। ऐसा देखिएगा कि 3C है तो वैसे आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो एकदम ध्यान से देखना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर A। Nagpuri में स्त्रीलिंग से पुल्लिंग बनाओ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, देखिए एकदम इजी इजी प्रश्न पूछा है, ठीक है। अगर आप इसे नहीं बनाते हैं तो आपका एकदम महा परसेंट गलती है, ठीक है, 100% नहीं महा परसेंट गलती है। तो इसका जो हो जाएगा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर A, यानी कि देखिए यहाँ छोड़ी का क्या हो जाएगा, छोड़ा, ठीक है, D1, देखिए D1 आ गया, C2 जनी का हो जाएगा मरद, C2, और यही चलिए महत्वाइन का महतो, देखिए B3 और A का हो जाएगा 4, यानी कि डाइड का हो जाएगा साढ़ा। नेक्स्ट संज्ञा शब्द संगे सौब मन प्रत्यय लगा ले का होला। देखिए संज्ञा संगे अगर हम लोग सौब या मन लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, बहुवचन बनता है। मने लगाने, मन या मने लगाओ तो क्या बन जाता है, बहुवचन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बहुवचन। 8 नंबर प्रश्न है, 8 नंबर प्रश्न क्या है भाई, <coughs> नागपुरी में वचन कर रूप का में होएला। तो वचन का रूप किस में होता है, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण में, ठीक है। चलिए 9 नंबर प्रश्न है, अधिकरण कारक कर चिन्ह का है। अधिकरण कारक कर चिन्ह क्या है, मैंने जब पढ़ा रहा था तो बार बार मैं रटने के लिए बोलता था, जब सारे सेट करवाए कुछ भी करवाए तो मैं बार बार यही बोलता था कि भाई कारक रट लो, भाई कारक रट लो, सारा मैंने पढ़ाया है। तो देखिए ए में ऊपर, ठीक है, में ऊपर, अधिकरण में ऊपर, तो ये इसका जो है ऑप्शन नंबर A सही हो जाएगा। नेक्स्ट 10 नंबर प्रश्न है, ए रे हो अरे कौन कारक कर चिन्ह होके, तो हम लोग ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं भाई। तो 10 नंबर का क्या हो जाएगा, देख लीजिए, संबोधन कारक हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका विशेषण कर भेद और उपभेद कैठो है। तो देखिए भाई यहाँ भेद और उपभेद दोनों पूछ दिया है, ठीक है, तो मैं आपको इसका डिटेल एक छोटा सा वीडियो बना दूंगा। तो देखिए इसका 15 ही है, ठीक है, 13 या तो 15 है, ठीक ना, इसका जो है, लेकिन ज़्यादातर चांसेस है क्योंकि उपभेद भी पूछा है तो उपभेद का भी उपभेद होगा तब ये वाला होगा, ठीक है। उपभेद में भी ये भेद है, उसको मिलाकर 15 बनता है, लेकिन अगर भेद और उपभेद खाली पूछे तो 13 बनता है, ठीक है। तो अब ये आपका डिपेंड करता है कि आपका ये JSSC पर की जो आंसर शीट निकालेगा उस पर, ठीक है। लेकिन अभी इसका जो है हो जाएगा सही आंसर 15 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर C होगा, ठीक है। अब चलिए देखते हैं ई पोरा, 12 नंबर प्रश्न है, ई पोरा गांज ऊ कुंबा कोनो धांगर, इस प्रकार ई ऊ कोनो ये सब क्या है, सार्वनामिक विशेषण है। मैं बहुत बार ऐसा क्वेश्चन करवाया हूं, तो ये क्या है, सार्वनामिक विशेषण, ऑप्शन नंबर इसका C हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, 13 नंबर प्रश्न क्या है, सामान्य भविष्य काल, ठीक है, सामान्य भविष्य काल कर कै ठो भेद आए। तो देखिए यहाँ फंसने की कोई बात नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ जो है अगर हम लोग बहुत सारा बुक में दिया हुआ है 362 के हिसाब से मैंने बार बार यही पढ़ाया है भाई। तो देखिए वर्तमान काल के 3 भेद होता है और भूतकाल के 6 और ये भविष्य काल के 2 होता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए किसी में 2 दिया हुआ है तो किसी 3 दिया हुआ है, लेकिन यहाँ है सही आंसर 2 ही होगा, ठीक है। लेकिन ये आपका डाउटेबल होगा, ठीक है, इसके लिए कंफर्म ना होंगे। लेकिन क्योंकि ये ऐसा है ना कि बहुत सारे बुक में 2 दिया हुआ है और बहुत सारे बुकों में 3 दिया हुआ है, लेकिन मैं बार बार जो बुक से मैं पढ़ाया हूँ, 2 बुक से मैंने पढ़ाया है, दोनों बुक में 2 है, ठीक है। शकुंतला मिश्र का एक व्याकरण का बुक है, वो मैं ये थोड़ा थोड़ा पढ़ाया था, पूरा नहीं पढ़ाया था, तो उसमें 3 दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आप कंफर्म ना रखें, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा 2 होगा, ठीक है। चलिए 14 नंबर प्रश्न है कि वर्तमान काल कर नागपुरी में कै ठो भेद आएला। तो देखिए 362 मैं बार बार ये ट्रिक याद करवाया हूँ आप लोग से, तो ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, यानी कि ऑप्शन नंबर C सही हो जाएगा। चलिए 15 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई, ठीक है ना, 15 नंबर प्रश्न क्या कहता है, घोड़ मुहा, ठीक है, घोड़ मुहा, जब मैं आपको व्याकरण पढ़ा रहा था तो ये सब सारे का एग्जाम्पल मैंने दिया था। घोड़ मुहा, ललमटिया, पिसल हरदी, गुड़ा चाउर, ये क्या बता रहा है, ये गुण बता रहा है। तो ये किस में बताता है, तो ये नहीं इसमें बताता है, नहीं इसमें, नहीं इसमें, ये कर्मधारय समास का ये उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर होगा 15 का D हो जाएगा। चलिए 16 नंबर प्रश्न क्या कहता है, जहां साधारण वाक्य कर अधीन कोनो दोसर वाक्य होवे उके का कहना, मतलब साधारण वाक्य के अधीन यानी कि उसके अंतर्गत कोई दूसरा वाक्य हो तो उसे हम लोग मिश्र वाक्य कहते हैं, ठीक है, मिश्र वाक्य कहते हैं। वाक्य जब मैंने पढ़ाया होगा तो ये आपने देखा होगा। नीचे देल सब जो शब्द है उसका विलोम शब्द बताएं, यानी कि विपरीतार्थक शब्द बताएं। तो देखिए क्या होता है, यहाँ भी वैसे ही है, डैश कॉमा और ये डैश दे दिया है ना, तो इसके चक्कर में ना फंसेंगे क्योंकि ये बहुत ही कंफ्यूजन किया है, ठीक है, बहुत ही कंफ्यूज किया है स्टूडेंट लोग को। और आउट ऑफ सिलेबस 4 से 5 प्रश्न है, ठीक ना।
तो यहाँ एकदम बेहतरीन, तो इस बात को ध्यान देंगे, ठीक है। और अंधवारी कोई भी न अपने जैसे सीजीएल के लिए जो स्टूडेंट हैं उन लोग के लिए ये लाभकारी होगा कि किस प्रकार से प्रश्न पूछता है, ठीक ना। तो देखिए आगे का हो जाएगा क्या, पाछे जैर का फुनगी, तो इस प्रकार से देखिए ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। काल कर कै गो भेद और उपभेद है। सबसे यहाँ एग्जामिनर जो तेजगिरी निकाले हैं वह क्या करे हैं, भेद और उपभेद दोनों पूछ दिए हैं। तो देखिए यहाँ भी वही है, अगर हम लोग तीन सौ बासठ लेके चले, वर्तमान काल तीन प्रकार के होते हैं, भविष्य काल छः और भविष्य ये भूतकाल छः, भविष्यकाल दो, तो इसके हिसाब से तीन और छः नौ दो ग्यारह, ठीक है। लेकिन अगर इस किताब के अनुसार वो लिया तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो ये बारह ग्यारह में कंफ्यूजन है, तो सही आंसर रखेंगे ग्यारह, ठीक है, दो बुकों के अनुसार। नेक्स्ट, वाच्य कर कैठो भेद होवेला, तो तीन भेद होता है, ठीक है। क्रिया कर मूल रूप का के, तो क्रिया जो मूल रूप है ना उसका कोई काम होता है, क्रिया का अर्थ कोई काम है, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट चलिए, यहाँ क्या है, लोकगीत पुरना परिया से लोककंठ में बसते एखन तक चल आलक है, है ना, उके है स्वतः परंपरागत गीत मन के हमर लोकगीत कह सकीला। तो ई परिभाषा कौन दिए हैं, ठीक है। तो इसका सबसे आपको लास्ट में बताएगा, आपको अगर जिनको पता है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे, इसका आपको आंसर लास्ट में बताया जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, सत्येंद्र, डॉक्टर सत्येंद्र कर अनुसार लोकगीत कर कै ठो वर्ग है, मतलब कि लोकगीत को कितने भाग में बांटा है सत्येंद्र कुमार ने, तो कितने भाग में, तीन भागों में बांटा है। तेईस नंबर प्रश्न है, डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज कर अनुसार लोकगीत कर कितना वर्ग आए, तो कितना है, पांच भाग में इन्होंने बांटा है। नेक्स्ट, अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे कि सर आपने तो लोकगीत पढ़ाया ही नहीं था, तो भाई ये सब ना समझने वाला गीत है। जब मैं आपको लोकगीत पढ़ा रहा था ना तो मैं ट्रिक बताया था कि अगर यहाँ यहाँ से रहेगा ना, कुछ कुछ लोकगीत होता है जो देख कर बनता है, ऐसा नहीं है कि आपको डिट्टो पढ़ा दिया ही जाएगा, ठीक है। तो ये सब सारे का मैंने एक थोड़ा थोड़ा हिंट्स दे दिया था लोकगीत में, सारे लोकगीत से, लोकगीत से ही प्रश्न है, ठीक है। तो जो लड़कियां होंगी, जो सुने होंगे ना, अक्सर जो लड़कियां घर में गीत गाती हैं वो सारी लड़कियां सही मार के आई होंगी लोकगीत को, ये पक्का मैं लिख के देता हूँ। देखिए जैसे कि घर में शोभलै बाढ़ल बेटी, हाय रे कुटुम्ब लागते बेटी उठ गेलै हाय रे, प्रस्तुत पंक्ति कौन संस्कार, तो ये विवाह संस्कार से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट है आपका पच्चीस नंबर प्रश्न, नैहर से आवल लाली पियर हो लाल, लाल बालका से आनल पियर हो आनंद हो, प्रस्तुत पंक्ति कौन संस्कार कर गीत है। ये तो देखिए लाल बालका, ये देखिए कुछ कुछ होता है ना आपका, जब बच्चा जन्म लेता है तो नैहर से आपका नाना नानी सब कोई कपड़ा लाते हैं, तो इस प्रकार से वह बोला जा रहा है। तो भाई ये आप समझिए, इस बात को आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जन्म संस्कार। नेक्स्ट चलते हैं। धारी धारी के चलल पाती पाती तीनों जल धरे जुगल युवती, प्रस्तुत पंक्ति कौन संस्कार की थी? ये तो घी घी ढरी का है। अगर जिनके घर में शादी विवाह हुआ होगा ना, तो ये अपने माता पिता चाचा चाची फुआ फाऊ की ये तो गाते हुए सुना होगा पक्का, और जो नहीं सुनेंगे वो गलत मार के आएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ समझने वाला है भाई, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका 27 नंबर प्रश्न, चलहूँ पहान देवता बनावे हो, धरती नहीं बने आगे मुर्गी चेगना हो, सेकर पाछे पहान पूजा, प्रस्तुत पंक्ति कौन त्यौहार के? देखो धरती पूजा जब तक धरती से ऊपर नहीं हो, जब तक धरती पूजा हम लोग करते नहीं है, तो ये सही हो जाएगा आपका धरती पूजा, आंसर बी हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है। तो चलिए अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 28 नंबर जो प्रश्न है आपका क्या है, करम करम कहला हो दादा, करम करम कहला हो दादा, कर्मा का दिन कैसे आवे, ठीक है। करम करम कहला हो दादा, कर्मा का दिन कैसे आवे, भादो एकासी कर्मा गड़ावे, सातों गोतनी सेवा करें। तो देखिए सातों गोतनी से आपको पढ़ना है ये करम, ठीक है, करम पूजा। नेक्स्ट 29 नंबर प्रश्न है, कहाँ कहाँ, ठीक है, कहाँ आहे माता पिता, कहाँ आहे चिंता मोहन, कहाँ है रे तुलसी भगवान, प्रस्तुत पंक्ति जो है कौन परब बेरा गीत गावल जाला? तो तुलसी पूजा जब होता है तब ये तुलसी गीत गाया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, असो कर बरखा पानी बड़ी जोर, खेते पीड़ा किसान ठाड़, अन्न धन ना होबई थोर, ई कैसन गीत हके? तो भाई ये ऋतु संबंधी गीत नहीं है, आप लोग भूल में मत रहिए। श्रम गीत में वही होता है ना जो किसान से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो ये किसान से रिलेटेड गीत है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा ना। नेक्स्ट है आपका उपजा ठाने, ठीक है, उपजा ठाने ओहे ऊपरे आलय, बलक कर मामा पिंधाई देलक सोना, ओढ़ाई देलक रूपा, और ई कैसन गीत हके? तो देखिए ये बाल गीत है, मतलब जब बच्चा होता है तो मामा और नाना जो होता है क्या होता है, ये मामा नाना उसके लिए सोना और चांदी ला देता है, ठीक है। तो उस पर ये आपको गीत लिखा गया है। नेक्स्ट चलते हैं, ओदे ओदे रे चलूं न पिया, लेगाए राखू अखरा में, जोड़ मांदर बोलत है, चलू न पिया, ये किस प्रकार का गीत है? चलो न पिया, ठीक ना। तो ये श्रम गीत है, चलो न पिया। नेक्स्ट, संगे संगे एके रंगे लहिर लहिर जागा। अब देखिए वहां तक तो लोकगीत, व्याकरण और लोकगीत का हो गया।
व्याकरण और लोकगीत का हो गया, ठीक है। तो है आपका ये आपका कविता स्टार्ट हो गया है, ठीक है। संगे संगे एके रंगे लहर लहर जागा, जागा रे झारखंड कर वीर धीर जागा, ई पंक्ति ना कौन कवि कर है के। तो देखिए सबसे पहले ये तो जागा जागा से लिया गया है, ठीक है, जागा जागा से लिया गया है। और जागा जागा के लेखक कौन है? C D Singh. Next चलते हैं यहाँ, लोटे कर कलवा और पाठा कर बिहान ऐसन इंसान जेकर आन नैसान, चंद्रदेव सिंह कर ई कविता कर शीर्षक का है के, ठीक है। तो मैं बता दूं चंद्रदेव सिंह सी डी सिंह को ही कहा जाता है, ठीक है, लेकिन ये जागा जागा में नहीं है, ये जागा जागा कविता में नहीं दिया गया है, ठीक है। तो भाई किसका है और किसका है? चंद्रदेव सिंह का, ठीक है। ये डी होगा या सी होगा, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका ये डी, या तो फिर यही होगा, ठीक है। इसमें और इसमें डाउट है, ये आप नोट डाउन करके रखेंगे। नेक्स्ट है 35 नंबर प्रश्न, अब नहीं मानी ऊ तो चाहबे करी बलि दनादन मूड़ हिठी जखने तेमा चली, क्षितिज कुमार राय कर ई कविता कर शीर्षक का हके। तो ये जो है बिरसा कर याद में जो है से कविता से ये जो है लिया गया है। तो हम बता दें, हम बार बार एक प्रश्न बताए हैं कि एक कविता से 7 प्रकार के प्रश्न पूछा जा सकता है, और मैं वो सातों प्रकार का प्रश्न अपने क्लास में कराया है। और मैं बार बार बोला था भाई रट लो कविता का जो है ना, कविता को बार बार पढ़ो, 20 बार पढ़ो, अरे 30 बार पढ़ो, ठीक है, ताकि आपकी कविता में आपका माइंड में आ जाए। मैं बार बार ये बोला हूँ और वही काम हुआ यहाँ, ठीक है। तो सारा पढ़ाया हुआ है भाई। अब यहाँ चलें, कवन नींदे सुतली भाई घर में ढुकले चोर और गोठरी बांधी भागले उतर ओर, ये कविता जो है, ये कविता का रचनाकार कौन है कहीं? तो देखिए ये आउट ऑफ सिलेबस है, ठीक है, इसका जो आंसर हो जाएगा क्षितिज कुमार राय होगा। नेक्स्ट, ताइन के सीना आपन धरू हथियार, 37 नंबर है, ताइन कर सीना आपन धरू हथियार। अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो आप थोड़ा सा महसूस कर लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चंस आए हैं, ठीक ना। और सामने है खड़ा मुदई भेजू गंगा पार, भीम महतो कर ई कविता कर शीर्षक कहा के। तो देखिए यहाँ क्या है, नागपुरक भाई मन के यह लिखा मतलब लिया गया है, कविता से लिया गया है, ठीक है। 38 नंबर प्रश्न है, देखिए आपको यहाँ से क्लियर मिलेगा। शिव गौरी, ठीक है, शिव गौरी करूं दया जगत हितकारी, ठीक है, गणेश पद वंदना करब कर जोरी, ई कविता केकर है के। तो ये जो कविता है वंदना करब से लिया गया है, ठीक है, और ये आउट ऑफ सिलेबस है, वंदना करब से लिया गया है, ये आउट ऑफ सिलेबस है, ये सिलेबस के अनुसार नहीं है, ठीक ना। उमड़त आवे हवा तूफान सेहो देखी उड़त प्राण, तपित अंगे परे तनको नहीं मिले आराम, घरे ना बाहरे भाई। तो देखिए ये जेठ मास अति से लिया गया है, जेठ मास अति से कविता से लिया गया है, जिनके लेखक जो हैं भरत नायक हैं। ठीक है, जिनके लेखक कौन है? भरत नायक हैं। नेक्स्ट 40 नंबर प्रश्न, भाई बहन हित मने काले भेजी जने तने, काम करू हाड़ी दारू पिएक ध्यान राखू सुख चैन से जिएक, भरत नायकर शीर्षक कौन है कहे? तो देखिए यहाँ तो है इसमें भाई बहन हिते मने, यही तो है। ठीक है, ये भाई बहन हिते मने। नेक्स्ट आपका 41 नंबर प्रश्न है, आंगना कर बीचों बीच, देखिए तुलसी और कैक्टस से लिया गया है ये एक प्रश्न, आंगना कर बीचों बीच ऊंच चबूतरा बनाए के पवित्र मन से रोपल है तुलसी कर बुदा, तुलसी कर बुदा, यानी कि ये कहाँ से लिया गया है? तुलसी और कैक्टस से लिया गया है, जिनके लेखक जो हैं आपके कौन है? धनेंद्र प्रवाही। अब देखिए यहाँ एहे पूरब देवल ज्ञान मृत्यु नवा जिंदगी कर और भैर है के प्रस्तुत पंक्ति धनेंद्र प्रवाही कर रचना के शीर्षक बताओ। तो देखिए पूरब कर गीत है, अब तुलसी और कैक्टस देखिएगा ना तो उसी के नीचे एक पूरब कर गीत है, उसी पूरब कर गीत मैंने पढ़ाया भी था, पूरब कर गीत में से यहाँ ये लिया गया है। नेक्स्ट, तोर आचरा में अमृतो आयो तोर कोरा में सरग समान सुख, ई कविता कर रचनाकार के है गए। ठीक है, तो कौन है? गिरधारी राम गोंझू लेखक हैं। फगुआ खेले, ये भी आउट, आउट ऑफ सिलेबस है, 44 नंबर, तो अभी तक 2-3 प्रश्न हो गए हैं। फगुआ खेले कूद आला ई वन में आए कैसे आवे बसंत, ई कौन कविता से लेवल गेल है के। ठीक है, तो ये भी आप पेंडिंग रखिए, लास्ट में आपको बताया जाएगा। नेक्स्ट 45 नंबर प्रश्न है, खोइर मास से चल गेलै, खोइर मास से चल गेलै जाड़ जेठ और बरसात, के के याद करब और के के बात करब, कुमारी बसंती का ई रचना कहाँ से है? तो नवा सालक नवा गीत से यह लिया गया है। ठीक है, बीच बीच से लिया गया है दोस्तों, ठीक है, बीच बीच से लिया गया है। <clears throat> दोना दोना मद पीली बजाली झांझ मांदर बासी, अखरा में डाइट जोराली टहटह इंजोरिया में गुंज, ई रचना कौन नागपुरी साहित्य कर रचल है के। तो देखिए ये जो है आपका गिरधारी राम गोंझू से लिया गया है, ठीक है, मतलब लिखा गया है, यही लिखे हैं। और कौन कविता से लिया गया है दोस्तों, जल्दी बताएंगे। नेक्स्ट, गांव कर सांझ कौन कवि कर रचना आहे? गांव कर सांझ पांडे रविंद्रनाथ राय के द्वारा। नेक्स्ट है 48 नंबर प्रश्न, सुभाष चंद्र बोस फौज के कप्तान रे गोड़ निकलय पाछे रहले सेना ताइन सोना, ई पंक्ति जो है अजीज अंसारी का रचना मुलुक भारत से लिया गया है। ठीक है, मुलुक भारत से। नेक्स्ट, नारी कोप से बाचे पारलय का जमराज से सावित्री हारलय। ठीक है, <coughs> <coughs> जगत जननी से लिया गया है, जो शकुंतला मिश्र के द्वारा रचित है। नेक्स्ट 50 नंबर प्रश्न है, दीदी के पहिलहों हाई रहीस तोय दोहराव मैत बेबसी कर कहानी, ई कौन कवित्री का रचना है? तो ये शकुंतला मिश्र जगत जननी से ही लिया गया है। नेक्स्ट, अब आली बूढ़ापन थर थर कांपे तन नाना रूपे दुखु घेरी ले अनंत भाई, तो किसका? अजीज अंसारी के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट 52 नंबर प्रश्न है, पोलिलो बरखा ऋतु बिरहे बेदन चीतू तैर जागे दुगुन मदन दुख दारुण है झूले सदाई कमल नमन, प्रस्तुत पंक्ति कौन कविता से लेवल गेल हके? तो मैं बहुत बार ये प्रश्न करा चुका हूँ भाई। तो पोड़लो बरखा ऋतु से लिया गया है और पोड़लो बरखा ऋतु के कवि जो हैं आपके रघुनाथ नरपति हैं। 53 नंबर प्रश्न, सुंदर चतुर्भुज जिनके जगत पुंज कंठे शोभित माला माल के, प्रस्तुत पंक्ति में के का रचना है? तो ये छोड़ू कपटी माया से लिया गया है। किससे? छाड़ू कपटी माया से लिया गया है, गीत से बरजू राम के द्वारा लिखा गया है। गावत बरजू राम हापा मुनि स्थान करहूँ पूजन काम, तो ये कहाँ से लिया गया है? छाड़ू कपटी माया से, जिनके लेखक बरजू राम हैं। ठीक है, चलिए 55 नंबर प्रश्न है। 55 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? 55 नंबर प्रश्न है, गुपुत भयल जीव मुखे दये गुरु घीव आए दूत घरे कर अचके कहाँ हंसा अटके। ये जो है कौन, ये कौन कविता से लिया गया है और इनके लेखक कौन है? ठीक है, तो महंत घासी के द्वारा यह जो है गीत लिया गया है और यह गीत के, यह गीत कौन से लिया, मतलब कि कौन से गीत से यह लिया गया है, ठीक है, कौन से गीत से यह, तो ये जो आपका प्रश्न लिया गया है पापी प्राण छूटे नहीं झटके से लिया गया है। कहाँ? पापी प्राण छूटे नहीं झटके गीत से लिया गया है। नेक्स्ट, धनी जयनाथ काशी गणेश कृपाल खांसी भोला इतो मुदाले मुदय महेंद्र ठहरू दाता दिगंबर। तो ये देखिए ठहरू दाता दिगंबर यहाँ बोल दिया ना, तो ये देखिए प्रस्तुत पंक्ति घासी रामकर आहे, इकर शीर्षक बताऊं, तो ये ठहरू दाता दिगंबर से लिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है आपका 57, झनझन झिंगोर झकोर ठनमन ठनमन फेनी उकरे जोर मडुक पर परे खरे, प्रस्तुत पंक्ति कौन कवि कर के? तो ये कवि कंचन के लिखा गया है। ठीक है, लह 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 पवन रोष ह ह ह ह तरनु धरनी लोर हहरत मन थहरत तन खर भरे गोई आज अवसर गोविंद नहीं घरे। तो देखिए उमड़ी गगन घन घमंड से गीत से यह कवि जो लाइन है उमड़ी गगन घन घमंड, जिनके जो लेखक है कवि कंचन है, वहीं से लिया गया है। अर्जुन कोप करी हाथे धनु धरी, तो देखिए अर्जुन कहत बिचारी से यह लिया गया है और इनके लेखक कौन है? जगनिवास तिवारी। नेक्स्ट जगनिवास तिवारी, 60 नंबर प्रश्न है, जगनिवास नारायण तिवारी कौन गांव कर रहवैया रहे? तो ये बोड़िया रांची के रहने वाले हैं, मैं बार बार क्लास करा चुका हूँ। संवत पैंसठी साल, 61 नंबर प्रश्न है, संवत पैंसठी साल कौन कवि कर रचना है के? तो दीर्घपाल राम देवघरिया कर। नेक्स्ट ग्रीष्म विगत भेल, ठीक है ना, ये कौन कवि कर रचनाकार है के? ग्रीष्म विगत भेल, ठीक है, तो महंत घासी ऐसे बोल सकते हैं, लेकिन ये भी आपका ये हो सकता है, ये आपका आउट ऑफ सिलेबस है, ठीक है, तो ये मे बी आपका ये आंसर हो सकता है, ठीक है। कड़की उठलक तरवारी कौन रचनाकार कर कविता है के? तो प्रफुल्ल कुमार रायकर। नेक्स्ट देश नागपुरे हीरा नागपुरे गोई साजन हे साइजन कोली संखे तीरे, ठीक है, देशे नागपुरे गोई साजन, ये पंक्ति कर जो है आपका कौन लेखक हैं, कौन कवि हैं? तो प्रफुल्ल कुमार राय। नेक्स्ट सावन घटा कौन नागपुरी कवि कर रचना है के? तो नईमुद्दीन मिर्दाहा कर, ठीक है, कौन? नईमुद्दीन मिर्दाहा कर, नईमुद्दीन मिर्दाहा कर। चलिए 66 नंबर प्रश्न क्या कहता है भाई? चमचम चमकत दसों दिशा लौकत सावन घुमरी घुमरी पेड़ छीटा गोई सावन घटा। तो देखिए ये जो प्रस्तुत पंक्ति है कवि, इसका जो रचनाकार कौन है? तो नईमुद्दीन मिर्दाहा है और ये सावन घटा कविता से लिया गया है। पियासल तीर खोरी ठोर उपासल तरवाइर जोर देखबै गद्दारे और शोषक डाकू धनक लोभी भागबै कायरे भाई ना भेल तैयार आज़ादी खातिर। प्रस्तुत पंक्ति कौन नागपुरी साहित्यकार है के? इसका जो है कौन नागपुरी साहित्यकार साहित्यकार है? तो देखिए आज़ादी खातिर, ठीक है, आज़ादी खातिर जिनके लेखक हैं लाल रण विजय नाथ शाहदेव, ठीक है। चलिए तुक्ष करी के आपन जान लाखों लाख बलिदान तेहे होबै इतियारे कैसे कोई सही भला अनैति अनकर भाई भेल तैयार आज़ादी खातिर। देखिए आज़ादी खातिर ये कविता से लिया गया है लाइन, ये गीत से, आज़ादी खातिर गीत से लिया गया है, जिनके लेखक रण विजय नाथ शाहदेव हैं। नेक्स्ट अब चलते हैं हम लोग लोक कथा में, ठीक है। अब यहाँ तक शिष्ट कथा तक आपका शिष्ट गीत तक खत्म हो चुका है। अब हम लोग चलेंगे लोक कथा। कंगन और चूड़ी लोक कथा में सबसे पहले राजकुमार केकर पास गए? तो ससुर के पास गए थे। नेक्स्ट उसके पास, उसके बाद कहाँ गए थे? चांद महाराज जी, उसके बाद गुरु बाबा, फिर जमदूत, ठीक है। चलिए ऊ का जे देखते कि ऊपर पहिल बोहरिया जे मोर रहे एक ठो आंबा गाछ में ओटकल आहे जगे राजकुमार के जगायक नहीं दिलाए, ये पंक्ति कौन कथा से लेवे? तो देखिए एक जो, जो आंबा गाछ के नीचे बैठी हुई थी, जमदूत के पास जब वो पहुंच गए थे तो वहाँ आंबा गाछ के, तो ये कंगन और चूड़ी, अ, कथा से लिया गया है, ठीक है ना। भाई कर खेल लोक कथा के के जो भाई कर कोत लोक कथा के बर के के मारलक, ठीक है, जो बर था ना वो के के मारलक, मतलब कि बर को कौन मारा था? तो बाघ मारा था। बाघ माटी का बाघ बना रही थी लेकिन नहीं बना, लेकिन जब वो बर लड़का बनाने लगा तो बना दिया, और अचानक से माटी का जो बाघ है किस में परिणत हो गया? ओरिजिनल बाघ में, उसको फिर खा गया, ठीक है। राजा जब शिकार खेले गेलै तो के के देह के सिपाही मन भाई खड़ा होलै भाई कर खेल लोक कथा में। तो देखिए बाघ को जब देखा ना तो सारे सिपाही मन भाग गया, लेकिन वो भाग गया था, अ-, अकेले चल गया था। दुसुट भेड़ा, ठीक है, दुसुट भेड़ा 73 नंबर प्रश्न, दुसुट भेड़ा लोक कथा में, में ई ईसन कहेला, मतलब ई कौन कहेला? मोए तो भेड़ू भेड़ू, ठीक है, हाथी कर दुई दांत तोड़ो ना, रम दांत जो है बाघ कटाकट मारो ना, सांप कर नेठो बनाओ ना, ये कौन बोलता है? तो भेड़ा बोलता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये बात कौन बोलता है? भेड़ा। सॉरी दोस्तों अगर ये नहीं दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप आवाज़ सुन के ये कर सकते हैं, ठीक है। सतहत्तर चौहत्तर नंबर प्रश्न है, मैना और बूट लोक कथा में मैना दूसर धाव। मेरा जो शॉर्ट notes है अगर वो पढ़ लिए होंगे तो आपका नैया पार हो गया होगा दोस्तों। ये मैं जो लोक कथा का शॉर्ट notes दिया हूँ, लोक शिष्ट कथा का शॉर्ट notes दिया हूँ, अगर वो पढ़ लिए होंगे तो आपका नैया पार होगा। अगर स्टोरी अच्छे से सुन लिए होंगे तो आपका नैया पूरा पार होगा, ठीक ना। दूसर धाव मैना और बूट लोक कथा में मैना जो है दूसर धाव केकर जगह जायला, तो किसके जगह? सांप के पास। पहली बार किसके पास जाता है भाई? बढ़ई के पास, सांप के पास। और सांप के पास के बाद दू-, तीसरा बार कहाँ जाता है? <coughs> लौरी के पास, ठीक है। और सबसे लास्ट बार जो है अंतिम समय राम भगवान के पास। बेलपैत रानी, देखिए यहाँ बेलमैत और बेलपैत में कंफ्यूजन था, लेकिन मैं सारे स्टूडेंट को बेलपैत और बेलमैत दोनों का शॉर्ट notes दे दिया था, ठीक है। तो दोनों पढ़े होंगे तब तो उनका भाई चलिए क्लियर है। तो बेलपैत रानी लोक कथा में राजा कर कै गो बेटा रहे? 7 गो। कमल और केतकी लोक कथा में राजा कै ठो बियाह कर रहे? तो 3 ठो, चंडी, चामुंडा और छोटकी कर क्या नाम था, जल्दी बताएंगे। 77 नंबर प्रश्न, चोचा चराई और राजा लोक कथा में राजा कर महल चारों बटे का से घेरल रहे? ईटा कर चरगुदी से घेरल रहे। छोटी छोटकी रानी लोक कथा में बूढ़ा बूढ़ी कर कै ठो बेटी रहे? तो 7 गो इन लोग बेटी थे। 79 नंबर प्रश्न है, बनहरनी कर बेटा लोक कथा में हरनी कर कैसन छुआ होलक? तो हरिन छुआ होलक। 80 नंबर प्रश्न है, बिंदुलिया रानी लोक कथा में केकर जनी कर नाम बिंदुलिया रहे? तो राजा कर नाम बिंदुनी, बिंदुलिया रहे। एक चकता रौद, अब शिष्ट कथा से आ गए हम लोग। एक चकता रौद कहानी में प्रफुल्ल कुमार राय कौन बटे इशारा कर ले? तो देखिए एक चकता रौद में बेमेल बियाह हुआ था उन लोग का, तो यौन समस्या भी था, ठीक है, मतलब संतुष्टि नहीं था, तो ये सभी है, ठीक है, ये सभी होगा इसमें सही आंसर। नेक्स्ट है आपका रतिया कर आँख बिजली तरे चमक उठलै, आज बिंझिया उके ठिन देवी तरे दिसले। प्रस्तुत पंक्ति बिंझिया कहानी से लेल आहे, रचनाकार के नाम बताओ। तो बिंझिया कहानी के रचनाकार कौन है? शारदा प्रसाद शर्मा। मैं एक अलग सी वीडियो ही बनाया था ये, ठीक है। 83 नंबर प्रश्न क्या है? तोहो तो जानिस ला कि मद मांस कामक नाश, ठीक है, मंद मांस खाने से जो है नाश होता है। का तो हमर खातिर सुगिया दीदी खातिर ये हाड़ी पिए की नहीं छोड़ देबे, ठीक है। क्या मतलब कि सुगिया दीदी के लिए ये हाड़ी पीना नहीं छोड़ दोगे, ये बोल रहे हैं, ठीक ना। तो देखिए ये कौन से कहानी से लिया गया? बिंझिया कहानी से। नेक्स्ट 84 नंबर प्रश्न है, रद्दी कागज कहानी कर लेखक का नाम बताऊं। तो रद्दी कागज के कहानी का नाम क्या है? जो है आपका डॉक्टर बीपी केसरी से लिया गया है, ठीक है। आपका 85 नंबर प्रश्न है, क्रिसमस कर सांझ जो है, क्रिसमस कर सांझ डॉक्टर बासंती कर मुद कहानी आहे इकर में जो मूल बात है वो क्या है? स्वार्थी दुनिया है, ठीक है, स्वार्थी दुनिया है। नेक्स्ट भोटांग डहर लेखक, आप जब मैंने कहानी पढ़ाया था अगर आप समझे होंगे तब आप समझे होंगे। भोटांग डहर में ना कौन समस्या को दर्शाता है? जमादारी शोषण, आखिर फंसा ही ना दिया था जी, फंसा दिया था उसको, जमीन समस्या, कचहरी समस्या, वो जमींदारी शोषण को ये दर्शाता है। ये तो जमीन समस्या भी था और कचहरी समस्या भी था, ग्रामीण समस्या भी था, तो ये जमींदारी शोषण था, जमींदार शोषण करके ये सब काम करवाया था, ठीक है। 87 नंबर प्रश्न क्या है? मनपूरन लाल रण विजय नाथ सहदेव कर आधुनिक कहानी है कि ये कहानी कौन कौन प्रधान तत्व बतावल जाए है? तो देखिए इसमें हृदय परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। शीला को जो है सुशीला को माँ बोलने लगती है लास्ट में, ठीक है, मनपूरन को जब वो सांप से बचाती है तो। नेक्स्ट 88 नंबर प्रश्न है, प्रमोद कुमार राय कर कहानी भाई कर मूल बात क्या है? तो सामाजिक जो संघर्ष किए थे भाई में उसका बताया गया है। ऐसे गृहस्थ जीवन कर जवाबदेही भी बोल सकते हैं, गरीबी भी था उसके पास, नारी स्वतंत्रता भी था, लेकिन सामाजिक संघर्ष में कैसे फैमिली में वह मैटर में रहता है, जवाबदेही कैसे लेता है, सामाजिक संघर्ष ये बताता है, ठीक है। 89 नंबर प्रश्न है, क्या चीज़ है भाई? उमेश तिवारी कर कहानी मांदी कौन समस्या बटे इशारा करत रहे? तो ये सब है भाई, ठीक है, सब। ये मांदी में जो मांदी का कहानी है किधर इशारा करते हैं इसके कवि? शहरीकरण, आदिवासी अस्तित्व, उपनिवेशवाद। और मैं दोस्तों बता दूं कि अगर आपको इसका पीडीएफ लेना होगा तो आप 8863884281 पर मैसेज करेंगे, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, इसमें कोई आपको चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पीडीएफ मिल जाएंगे ये सॉल्यूशन का, ठीक है। तो आप मैसेज करेंगे आपको अवश्य मिलेगा। नेक्स्ट, नाटक से दो ही प्रश्न पूछा है, ये गड़बड़ाएंगे नहीं, ठीक है। और मैंने ये साहित्य के निबंध से जितना भी प्रश्न पढ़ाया था सारा लड़ा है, don't worry.
90 नंबर प्रश्न है, ठाकुर विश्वनाथ शाही नाटक में कमिश्नर का नाम का रहे? तो डाल्टन कमिश्नर थे। ठीक है, ठाकुर विश्वनाथ शाही के रांची जिला स्कूल जग कौन गछ में फांसी से टांग दे जाए रहे? तो कदम गाछ। ठीक है, कोई को पुटकल मारे हैं लेकिन पुटकल गलत है, कदम होगा। 92 नंबर, यहाँ से कवि का प्रश्न स्टार्ट होता है। प्रफुल्ल कुमार राय कर जन्म कौन गांव में हुई रहे? तो पहाड़ बंगरू में। यही अगर जन्म तिथि पूछ जाता तो ये विवादित था। ठीक है, लेकिन भाई स्थान पूछा है कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि जानता है कि इसमें पूछेंगे तो भाई मार खाना है हमारा एग्जामिनर। 93 नंबर प्रश्न है, मृत्युंजय नाथ शर्मा नागपुरी में महाकाव्य कर रचना कर रहे, उकर नाम का है? तो सीतायन। ठीक है, ये मृत्युंजय नाथ शर्मा का सीतायन महाकाव्य मैंने पढ़ाया है। कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा कर खंड काव्य विप्लवी महान केकर गुणगान केकर गुणगान करल जाहे? तो शहीद विश्वनाथ सहदेव। ये भी मैंने आपको पढ़ाया है, ये भी आप, आप notes खोल के देख लीजिए कवि रत्न शारदा प्रसाद शर्मा का, उसमें जरूर होगा। ठीक है, 95 नंबर प्रश्न है, सहनी उपेंद्र पाल नहन कर दूसर पुस्तक का नाम का है? तो उलाहना। दूसर पुस्तक का नाम क्या है? उलाहना है। दूसर पुस्तक का नाम क्या है? उलाहना है। ठीक है, 96 नंबर प्रश्न, डॉक्टर बीपी केसरी कर कौन पुस्तक नागपुरी गीत और कविता कर संकलित है? तो भाई इसी में ना है जो हम लोग को पढ़ना है, नागपुरी कवि और उनका काव्य में ही गीत यानी कि गद्य, गीत और कविता दोनों सम्मिलित है। ठीक है, चलिए 97 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। ठीक है, 97 नंबर प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं और भाई देखते हैं। संतानवे नंबर प्रश्न की ओर चल-, संतानवे नंबर प्रश्न है, संतानवे नंबर प्रश्न है, नईमुद्दीन मिर्दाहा कर कहानी संग्रह कर नाम कह के? तो मेजूर पाइक, जो 1982 में लिखा गया था। तर्पण नागपुरी कर कौन कहानी कर साहित्यकार कर कविता है के? जो तपोवन है भाई, तपोवन मृत्युंजय नाथ शर्मा का है। और एक तराईगन है जो गिरधारी राम गोंझू का है। तो यहाँ देखिए या तो क्वेश्चन गलत है या तो भाई ये आउट ऑफ सिलेबस है। ठीक है, क्योंकि एक तपोवन एक तर्पण जो है ये तराईगन और एक तपोवन ही है। तपोवन मृत्युंजय नाथ शर्मा का है, तराईगन गिरिराज का है, यही हो सकता है, ठीक ना। लेकिन यहाँ ये नईमुद्दीन मिर्दाहा या फिर द्वारकानाथ सिन्हा का ही होगा आंसर। ठीक है, अब चलिए 99 नंबर प्रश्न क्या कहता है कि डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू कौन नाटक सबसे प्रसिद्ध है? तो आखरा निंदाए गलक जो है इनका सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध नाटक है। 1.25 नंबर प्रश्न है, डॉक्टर कुमारी बासंती कर पीएचडी कर विषय का रहे? तो नागपुरी गीतों की छंद रचना। ठीक है, नागपुरी गीतों की छंद रचना जो है इनका क्या है, पीएचडी कर विषय रहा है। तो दोस्तों यहाँ जो है आपका हिंदी का भी आपको यहाँ कराया जाएगा। और दूसरी बात, नागपुरी और हिंदी पेपर 2 का यहाँ संपूर्ण क्लास फ्री कराया जा रहा है। तो ad Jharkhand classes के साथ जरूर जुड़ें। और आज आएगा आपका जो है हिंदी पेपर 2 का, अपने जो भी दोस्त आपके हिंदी लिए होंगे, हिंदी पेपर 2 का जो है ये क्लास आज कराया जाएगा और वो क्लास आप लोग जरूर देखेंगे। और इसी प्रकार से आपका नागपुरी जो नगर पालिका का हिंदी पेपर 2 है, सॉरी, जो पेपर 3 का है, पेपर 3 का भी आपको ये कराया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसी के साथ बने रहिए ad Jharkhand classes पे। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।